प्यारे बच्चों, आज हम Sanskrit में पंचदशा पाठ है जिसका नाम है प्रहेलिका। इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। प्रीवियस वीडियो में हमने फर्स्ट और सेकंड सीमंतिषु से रिलेटेड जो थी ये प्रहेलिका की थी। आज से हम, आज हम, अ, करते हैं तीसरी प्रहेलिका से। प्रहेलिका होती है पहेलियां जिसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उसका आंसर हमें सोच, बड़ा सोच समझ कर देना होता है। जैसे फर्स्ट वाले में आंसर था लास्ट लाइन में, सेकंड वाले में आंसर था फर्स्ट और लास्ट वर्ण को जोड़कर। यहाँ देखते हैं कहाँ आंसर मिलता है हमें। कम संजगाना कृष्ण है, कम संजगाना कृष्ण है, का शीतल वाहिनी गंगा, के दार पोषण रता, कम बलवंतम न बाधते शीतम। देखो स्टार्टिंग में ना चारों क्या है, प्रश्न निर्माण वाले हैं। तो देखो फर्स्ट क्या है, कम संजगाना कृष्ण है, कम किसे संजगाना मारा है, कृष्ण कृष्ण ने, यानी कि कृष्ण ने किसे मारा। कृष्ण है संजगाना कम यानी कृष्ण ने किसे मारा। सेकंड देखो का किस स्थान पर, शीतल वाहिनी, शीतल वाहिनी की यानी कि ठंडी धारा वाली गंगा, गंगा बहती है, यानी कि ठंडी धारा वाली गंगा किस स्थान पर बहती है, ठंडी धारा वाली गंगा किस स्थान पर बहती है। थर्ड है के दार पोषण रता, के कौन दार होता है पत्नी, पोषण रतना रता होता है पालन पोषण में लगे रहते हैं। कौन पत्नी के पालन पोषण में लीन रहते हैं, कौन पत्नी के पालन पोषण में लीन रहते हैं। फोर्थ है कम बलवंतम न बाधते शीतम, कम किस बलवंतम बलवान को न नहीं बाधते पीड़ा देती है, <clears throat> शीतम यानी कि ठंड, यानी कि किस बलवान को जो शीतम है यानी कि जो सर्दी है ना, न बाधते वह पीड़ा नहीं देती है। इस प्रहेलिका में क्या है, चार क्वेश्चन है। पहला, कृष्ण ने किसे मारा। दूसरा, ठंडी धारा वाली गंगा किस स्थान पर बहती है। तीसरा, पत्नी के पालन पोषण में कौन लगे रहते हैं। और चौथा क्या है, किस बलवान को सर्दी पीड़ा नहीं देती है। तो देखिए अब इनके आंसर कैसे मिलेंगे। ये जो मैंने कहा ना कि आगे क्या है, ये प्रश्नवाचक शब्द है ना, इनको हम जोड़ देंगे, लास्ट वालों को अलग कर देंगे। जैसे कम और स मिलेंगे तो क्या बन जाएगा, कंस। क्वेश्चन क्या था, कृष्ण ने किससे मारा, सबको पता है किसने, कृष्ण ने किसको मारा था, कंस को। आंसर कैसे मिलेगा, इन दोनों वर्णों को जब हम जोड़ देंगे। सेकंड देखिए, ठंडी धारा वाली गंगा कहाँ बहती है, काशी, काशी में, ठीक है। तो ठंडे जल वाली गंगा कहाँ बहती है? काशी में। थर्ड देखिए, केदार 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 होते हैं किसान, जो केदार पोषण रहता होते हैं ना, खेती के कार्य में जो लगे रहते हैं ना, वो होते हैं। तो खेती में कौन लगे रहते हैं? किसान। तो पत्नी के पालन पोषण में कौन लगे रहते हैं? किसान। लास्ट देखिए, कंबल, वंतम को छोड़ दो, कंबल। जैसे क्वेश्चन ये था कि किस बलवान को सर्दी पीड़ा नहीं देती, किसको नहीं देती, जिसके पास कंबल होता है। तो इसका आंसर क्या है? कंबलवंतम, कंबल वाले व्यक्ति को। मे भी आपको समझ आ गया होगा। एक बार और देखिए, कृष्ण ने किसे मारा? कंस को। ठंडी धारा वाली गंगा कहाँ बहती है? काशी में। पत्नी के पालन पोषण में कौन लगे रहते हैं? केदार पोषण रता किसान। कंबलवंतम न बाधते शीतम, किस बलवान को सर्दी पीड़ा नहीं देती है? कंबलवंतम, कंबल वाले व्यक्ति को। ये तो मे बी मोस्टली बच्चों को आया मिलेगा। वृक्ष अग्रवासी न च पक्षीराज है, त्रिनेत्रधारी न च शूलपाणि ही, त्वक वस्त्रधारी न च सिद्ध योगी, जलम च बिभ्रत न घटे न मेघ है। वृक्ष अग्रवासी, वृक्ष के ऊपर रहने वाला है, न च पक्षीराज है, लेकिन पक्षीराज नहीं है, यानी कि गरुड़ नहीं है। वृक्ष के ऊपर रहता है लेकिन पक्षीराज गरुड़ नहीं है। त्रिनेत्रधारी, तीन आंखों वाला है, न च शूलपाणी, लेकिन त्रिशूलधारी शंकर नहीं है। शूलपाणी यानी कि जिसके हाथ में त्रिशूल है, यानी कि शंकर भगवान शिव। त्रिनेत्रधारी है लेकिन शंकर नहीं है। त्वग वस्त्रधारी, त्वग होता है छाल, त्वचा के, त्वग वस्त्रधारी त्वचा के यानी छाल के वस्त्र को धारण करने वाला है, न च सिद्ध योगी, लेकिन सिद्ध योगी नहीं है। जलम च बिभ्रत, जल को धारण करने वाला है, न घटा न मेघ है, लेकिन न तो घड़ा है न बादल है। यानी कि आंसर एक ही है चार पंक्तियों का। वृक्ष के ऊपर रहता है, पक्षीराज गरुड़ नहीं है, तीन आंखों वाला है, त्रिशूलधारी शंकर नहीं है, छाल के वस्त्र धारण करने वाला है लेकिन सिद्ध योगी नहीं है, जल को धारण करने वाला है लेकिन न तो घड़ा है और न ही बादल है। तो प्यारे बच्चों इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है नारिकेलम, यानी कि नारियल। वृक्ष के ऊपर रहता है ना, तीन आंखें भी हैं, छाल के वस्त्र भी धारण कर रखे हैं, यानी कि नारियल के ऊपर जो पार्ट होता है, जो थोड़ा सा कठोर होता है। जलम भी है, जल भी तो निकलता है उसके अंदर, नारियल के अंदर पानी भी होता है ना। तो इसका आंसर क्या है? नारियल। लास्ट देखिए, भोजन अन्ते च किम पेयम जयंतः कस्य वै श्रुतः कथम विष्णुपदम प्रोक्तम तक्रम सक्रस्य दुर्लभम। भोजन अन्ते च किम पेयम, भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? भोजन अंत यानी भोजन के अंत में किम पेयम क्या पीना चाहिए? जयंत कस्य वै श्रुत, जयंत कस्य वै श्रुत यानी कि जयंत कस्य वै किसका सुत है, पुत्र है। जयंत किसका पुत्र है? कथम विष्णु पदम प्रोक्तम, विष्णु पदम यानी विष्णु लोक को कथम प्रोक्तम कैसा कहा गया है? तीन क्वेश्चन है इसमें। भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए, जयंत किसका पुत्र है और विष्णु लोक को कथम प्रोक्तम कैसा कहा गया है? इसका आंसर है बेटे फोर्थ लाइन में, जैसे कि फर्स्ट में किया था ना मैंने, कस्तूरी जायते कस्मात् को हंति किरणाम कुलम किम कुर्यात कातर युद्धे, आंसर था मृगात सिंह पलायते, तो इसमें भी तक्रम सकरस्य और दुर्लभम इसका है आंसर तीनों का। फर्स्ट है जैसे भोजन अंते च कियम पेयम, भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? तक्रम, तक्रम होता है बेटे लस्सी, मट्ठा बोलते हैं उसको, छाछ भी बोलते हैं। तो भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? तक्रम यानी कि लस्सी। जयंत कस्य वैशुत है, और जयंत किसका पुत्र है? किसका बेटे? शक्रस्य, शक्र है इंद्र का। जयंत किसका पुत्र है? इंद्र का। कथम विष्णु पदम प्रोक्तम, और विष्णु लोक को कैसा कहा गया है? दुर्लभम यानी कि कठिन कहा गया है। इसमें भी तीन पहेलियां थी, प्रहेलिका थी, तीनों का आंसर था लास्ट लाइन में। भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? तक्रम, लस्सी। जयंत किसका पुत्र है? इंद्र का। कथम विष्णु पदम प्रोक्तम, विष्णु लोक को कैसा कहा गया है? दुर्लभम यानी कि कठिन। तो प्यारे बच्चों, ये था हमारा बहुत ही रुचिकर चैप्टर नंबर 15, जिसका नाम था प्रहेलिका और जिसमें पांच पहेलियां थी। मतलब वैसे पहेलियां तो श्लोक के अनुसार कई थी, लेकिन इसमें पांच ही श्लोक थे जिनके माध्यम से प्रहेलिका पूछी गई थी।